Hello and very warm welcome friends, आज हम सीखने जा रहे हैं सर्दियों से रिलेटेड थर्टी English sentences. तो चलिए स्टार्ट करते हैं लेसन को फर्स्ट सेंटेंस से। सर्दियाँ आ गई है, गर्म कपड़े निकाल लो। Winter has come, take warm clothes out. Winter has come, take warm clothes out. आज कड़ाके की ठंड है। It's pretty frosty today. It's pretty frosty today. Pretty का मतलब होता है काफ़ी और फ्रॉस्टी का मतलब होता है बहुत ज़्यादा ठंड। या फिर बोलना हो कि आज जमा देने वाली ठंड है, then you can say it's freezing today. It's freezing today. या फिर it's freezing cold today, आप ऐसा भी बोल सकते हो। नेक्स्ट डे, आज बहुत कोहरा छाया हुआ है। तो फ्रेंड्स हम इसे बोलेंगे it's very foggy today. It's very foggy today. मुझे बहुत ठंड लग रही है। I am feeling cold. I am feeling cold. अगर आपको किसी को पूछना हो कि आपको ठंड लग रही है, then you can ask are you feeling cold. या फिर बोलना हो कि मुझे कपकपी हो रही है तो हम बोल सकते हैं I am shivering. I am shivering. Next day, मेरे हाथ सुन्न हो रहे हैं। My hands are going numb. My hands are going numb. या फिर ठंड की वजह से मेरे हाथ जम रहे हैं तो आप बोल सकते हो my hands are freezing due to cold. My hands are freezing due to cold. ठंड के कारण मेरी उंगलियां सूज गई हैं। My fingers have got frost bite due to cold. My fingers have got frost bite due to cold. ठंड के कारण जब उंगलियां सूज जाती है तो उसे फ्रॉस्ट बाइट बोलते हैं, फ्रॉस्ट बाइट। और रोंगटे खड़े होने को बोलते हैं गूज बम्प्स। जैसे कि बोलना हो ठंड की वजह से मेरे रोंगटे खड़े हो गए हैं तो हम बोलेंगे I have got goose bumps. मेरे दांत टिकटिका रहे हैं। My teeth are clattering. My teeth are clattering. Next day, तुम्हारे होठ फट गए हैं, उस पर बाम लगा लो। तो इसे हम बोलेंगे your lips are chapped. Your lips are chapped. Embalm your lips. Embalm your lips मतलब अपने होठों पर बाम लगा लो। सर्दियों में मेरे होठ फट जाते हैं तो इसे हम बोलेंगे I get chapped lips in winter. I get chapped lips in winter. ठंड की वजह से मेरी त्वचा फट रही है। My skin is cracking due to cold weather. My skin is cracking due to cold weather. गर्म कपड़े पहनो नहीं तो बीमार पड़ जाओगे।
Put on warm clothes or else you will fall ill. Put on warm clothes or else, नहीं तो you will fall ill. या फिर बोलना हो कि बाहर मत जाओ, बाहर बहुत ठंड है। Don't go out, it's very cold outside. Don't go out, बाहर मत जाओ, it's very cold outside. बाहर बहुत ठंड है। या फिर बाहर जाने से पहले स्वेटर पहन लो। Put on your sweater before going out. Put on your sweater before going out. या फिर बाहर जाने से पहले अपनी जैकेट की चेन लगा लो। Zip up your jacket before going out. अपने आप को अच्छे से ढक लो, नहीं तो ठंड लग जाएगी। Cover yourself well, otherwise you will catch cold. Next day, school में जाकर अपना स्वेटर मत उतार देना। बच्चे घर से स्वेटर तो पहन के जाते हैं, पर स्कूल जाके या फिर रास्ते में स्वेटर अपना निकाल लेते हैं, स्वेटर उतार देते हैं। तो हम उनको बोल सकते हैं don't take off your sweater at school, या फिर don't take off your sweater while going to school. या फिर जब बच्चे बाहर खेलते हैं या फिर बाहर कहीं जाते हैं, बाहर होते हैं, तब भी वो अपने उलन जो क्लोथ्स होते हैं, गर्म कपड़े हैं, वो उतार लेते हैं। तो हम उनको बोल सकते हैं don't take off your woollen clothes when you are outside. अगला सेंटेंस है फ्रेंड्स हमारा, बेबी को अच्छे से रजाई से ढक लो। Cover the baby with a quilt. Cover the baby with a quilt. अगला सेंटेंस है, मेरा बेटा सर्दियों में भी ठंडे पानी से नहाता है। My son takes a bath with cold water even in the winter season. My son takes a bath with cold water even in the winter season. अगला सेंटेंस है, मुझे बहुत तेज़ खांसी है। I have a bad cough. I have a bad cough. उसकी नाक बह रही है। She has a runny nose. She has a runny nose. मेरा गला खराब है। I have a sore throat. I have a sore throat. अगला सेंटेंस है, धूप सेक लो। तो इसे हम बोलेंगे bask in the sun. Bask in the sun. या फिर अपने हाथों को आग से सेक कर गर्म कर लो। तो इसे हम बोलेंगे thaw your hands at fire. Thaw your hands at fire. Thaw का मतलब होता है पिघलना या फिर गल जाना, पर इसे गर्म करना इस सेंस में भी यूज किया जा सकता है।